जय हिंद साथियों, आज के इस वीडियो में हम अतिथि शिक्षक के आमंत्रण की पूरी प्रक्रिया जानने वाले हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं, शैक्षणिक सत्र 2024-25 में रिक्त पदों के विरुद्ध अतिथि शिक्षकों की व्यवस्था हेतु लोक शिक्षण संचालनालय मध्य प्रदेश द्वारा दिनांक 24/7/2024 को एक महत्वपूर्ण आदेश जारी किया गया है, जिसमें गेस्ट टीचर की ज्वाइनिंग के लिए विभिन्न दिशा निर्देश बताए गए हैं, जिन्हें हम इस वीडियो में बहुत ही सरल भाषा में समझने की कोशिश करेंगे। यदि आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे आपको शिक्षा विभाग से संबंधित विभिन्न जानकारी सबसे पहले मिलती रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं। आप देख सकते हैं आपके सामने लोक शिक्षण संचालनालय मध्य प्रदेश का दिनांक चौबीस सात दो हज़ार चौबीस का आदेश है, जिसका विषय है शैक्षणिक सत्र 2024-25 में रिक्त पदों के विरुद्ध अतिथि शिक्षकों की व्यवस्था के संबंध में संदर्भ। और आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं अतिथि शिक्षक आमंत्रण हेतु रिक्तियाँ। इसमें बताया गया है कि विद्यालय की समस्त रिक्तियाँ GFMS portal पर प्रदर्शित की जाएंगी, उन्हीं रिक्तियों के आधार पर अतिथि शिक्षकों को रखा जाएगा। और आगे इसके बाद आता है अतिथि शिक्षक आमंत्रण हेतु की जाने वाली कार्यवाही। सबसे पहले इसमें है 2.1। इसमें बताया गया है केवल उन्हीं विद्यालयों में अतिथि शिक्षक रखे जाएंगे जो विद्यालय GFMS portal पर दिख रहे हैं। इसके बाद 2.2 में है कंडिका 3.1.2 के अनुसार ऐसे अतिथि शिक्षक जिनके विद्यालयों का परिणाम गत वर्ष 30% से कम रहा है, ऐसे आवेदकों को नहीं लिया जाएगा। 2.3 में कहा गया है ऐसे विद्यालय जिनमें रिक्त पद हैं और संबंधित विषय के शिक्षकों का पैनल पूर्व से उपलब्ध है, तो माननीय उच्च न्यायालय के निर्णय के अनुसार विगत वर्ष के अतिथि शिक्षकों को ही रखा जाएगा। फिर 2.4 के अनुसार इसमें बताया गया है GFMS portal पर आवेदक ने जिस पैनल विषय का स्कोर कार्ड जनरेट करवाया है वह केवल उसी विषय के लिए ज्वाइनिंग ले सकता है। फिर 2.5 में कहा गया है ऐसे अतिथि शिक्षक जिन्होंने विगत सत्र में जिस स्कूल में कार्य किया है उस स्कूल में अतिथि शिक्षक द्वारा स्वयं के लॉगिन आईडी द्वारा ज्वाइनिंग की सुविधा उपलब्ध करवाई गई है। आगे बढ़ते हैं 2.6। 2.6 में कहा गया है कि अतिथि शिक्षक द्वारा ज्वाइनिंग पत्रक को ज्वाइन किए गए विद्यालय में दिनांक 7/8/2024 तक जमा करना होगा। यदि समय में अतिथि शिक्षक द्वारा विद्यालय में उपस्थिति नहीं दी जाती है तो उसका ज्वाइनिंग पत्र स्वयं ही निरस्त माना जाएगा। फिर उसे ज्वाइनिंग करने के लिए नवीन प्रक्रिया में भाग लेना होगा। आगे देखेंगे, फिर इसके बाद 2.7 में कहा गया है अतिथि शिक्षक शाला प्रभारी को अपना ज्वाइनिंग पत्रक देंगे और हस्ताक्षर सील के साथ एक सत्यापित प्रति विद्यालय तथा एक प्रति अपने पास रखेंगे।
2.8 के अनुसार ज्वाइनिंग पत्रक की एक प्रति सत्यापन के उपरांत, मतलब सत्यापन के बाद GFMS portal पर अपलोड करना है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। इधर आप देख सकते हैं अतिथि शिक्षक आमंत्रण हेतु समय सारणी। चलिए जानते हैं क्या है समय सारणी। शैक्षणिक सत्र 2023-24 में जिन विद्यालयों में अतिथि शिक्षक को आमंत्रित किया गया है एवं पोर्टल पर रिक्त पद प्रदर्शित हैं, ऐसे विद्यालय में GFMS portal पर ज्वाइनिंग की प्रविष्टि हेतु की जाने वाली कार्रवाई। सबसे पहले इधर आप देख सकते हैं गतिविधि में है अतिथि शिक्षक आमंत्रण हेतु GFMS portal पर रिक्तियों का प्रदर्शन, मतलब रिक्तियों का प्रदर्शन होगा 30 जुलाई 2024 को। फिर इसके बाद है अतिथि शिक्षक द्वारा GFMS portal पर ज्वाइनिंग दर्ज करना एवं शाला प्रभारी से प्राप्त सत्यापित ज्वाइनिंग पत्रक की छाया प्रति को पोर्टल पर अपलोड करना। इसका टाइम दिया है 1 अगस्त 2024 से 7 अगस्त 2024। फिर आता है शाला प्रभारी GFMS portal पर ज्वाइन किए अतिथि शिक्षक को प्रमाणीकृत करेंगे। ये कब करेंगे? 1 अगस्त 2024 से 7 अगस्त 2024 तक। इसके बाद आगे देखते हैं, फिर है इसके अतिरिक्त ऐसे विद्यालय जहां नियमित शिक्षक पदस्थ होने के उपरांत भी संपूर्ण शैक्षणिक सत्र के लिए अनुपलब्ध हैं, ऐसे विद्यालय हेतु रिक्त अपडेशन हेतु संकुल प्रचार द्वारा GFMS portal पर निम्न अनुसार कार्यवाही की जाएगी। इसमें सबसे पहले संकुल प्रचार द्वारा GFMS portal पर नियमित शिक्षक के अनुपलब्ध होने का कारण एवं आदेश की प्रति अपलोड करते हुए रिक्वेस्ट दर्ज करना। इसके लिए समय सीमा है 1 अगस्त 2024 से 4 अगस्त 2024। फिर है संकुल प्रचार द्वारा प्रेषित की गई रिक्वेस्ट का परीक्षण उपरांत संचालनालय स्तर से अनुमोदन की कार्रवाई। इसका टाइम है 5 अगस्त 2024 से 6 अगस्त 2024। फिर है अतिथि शिक्षक GFMS portal पर ज्वाइनिंग दर्ज कर शाला प्रभारी से प्राप्त सत्यापित ज्वाइनिंग पत्रक की छाया प्रति को पोर्टल पर अपलोड करना। कब से कब तक? 6 अगस्त 2024 से 7 अगस्त 2024। फिर लास्ट है शाला प्रभारी GFMS portal पर ज्वाइन किए अतिथि शिक्षक का प्रमाणीकृत करेंगे। ये कब करेंगे? 7 अगस्त 2024 से 8 अगस्त 2024 तक। इसके बाद आता है 5 नंबर बिंदु जो बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें बताया गया है प्रथमतः पूर्व से नियम अनुसार कार्यरत अतिथि शिक्षकों की ज्वाइनिंग के बाद शेष रिक्तियों के लिए स्कोर कार्ड के आधार पर मेरिट क्रम में शाला विकल्प चयन उपरांत आवंटित विद्यालय में ज्वाइनिंग कर सकेंगे। इसमें बोला गया है सबसे पहले जो पहले से कार्यरत अतिथि शिक्षक हैं वो ज्वाइनिंग लेंगे, फिर उसके बाद बाकी के जो अतिथि शिक्षक के रूप में कार्य करना चाहते हैं वो स्कोर कार्ड के मेरिट के आधार पर अपने शाला का चयन करेंगे। फिर उसके बाद मेरिट के आधार पर जहां जिस विद्यालय में उनका नाम आता है उधर वो ज्वाइनिंग ले सकेंगे। इसके बाद आगे देख सकते हैं अन्य समान निर्देश दिए गए हैं।
यदि आप आगे भी GFMS portal पर वीडियो पाना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।